हर वर्ष आशाड महा की पूर्णिमा तिथी को गुरू पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। इस साल गुरू पूर्णिमा का महा पर्व सोमवार तीन जुलाई को मनाया गया। इस पावन अफसर पर कोलारस पूर्व विधायक महें रसी है यादव ने विभिन स्थानों पर आयोजित हुए कारिक्रमों में भाग लिया और गुरू मुनियों का आशिरवात भी प्राप्त किया। इस दोरान महें रसी है यादव जी का सभी लोगों ने जम कर स्वागत किया। सफलता और सुक्षान्ती गुरू के द्वारा दिखाए गए सच्छे मार्ग पर चलने से ही प्राप्त होता है। हिंदू परंपरा में गुरू हमेशा से ही पूझनिय माने गए हैं एवं सभी को गुरू पूर्णे मा पर शुपकामनाएं भी दी। गुरू पूर्णे मा एक ऐसा पर्व है कि जो भी हमारे गुरू है। चाहे हमारे दर्म गुरू हो चाहे हमारे किसी भी रूप में गुरू रहे हो चाहे राजनितिक गुरू हो गुरू का मतलब जी है जिसने हमें हाथ पकड़ करके कुछ सिखाया हमें रास्ता दिखाया उस गुरू के लिए एक बार साल में ऐसा मौका आता है कि हम उनको नमन क रहें उनको किसी भी रूप में जाकर कि कुछ दान दक्षना दें इस रूप में कि मैं आपका सिस्थ हूँ क्योंकि गुरू जो हमेशा पिता के बाद में अगर कोई है तो गुरू है जो आगे बढ़ाने के लिए हमेशा तत पर रहता है क्योंकि जादत तर आपने देखा करते हैं या नीचे डहकिलना का कूल करते हैं लेकिन एक पता ही है जो खता मेरा सो के बढ़े या फिर गुरू ह कहता है जो कहता है मेरेोंसी हो और आगए जाए तो गुरू पूर्णू मांपर और अभी मेरी पताझी उर मेरे douदा ऑण महराज से उनसे हम क्या लोगोन ने गुरु दिख चली थी और उसके बाद मैं जब मेरी उम्र 20 साल थी और उसके बाद मैं अभी दोविशार से जोड़े तो गैति परिवार के जो गुरुजी ये पंडित सीदाम सरमाजी उनको भी हमने अपना गुरू बनाया और गुरू तो जितने हो सके बनाते रहने चाहिए क्योंकि हर लाइन में कोई न कोई गुरू अगर है तो वो ही आपको आगे बढ़ा सकता है और गुरूओं के नमन और गुरूओं के प्रणाम से गुरुओं के आशीरवाद से आप आगे बढ़ सकती हैं यह आपको अपने दुमाग में और दिल में रखना चाहिए तो हमेशा मैं तो यह कहूंगा कि गुरुपूर्णमा के अफसर पर अपने गुरुओं को याद करें वो सके तो उनको जाकर के प्रणाम करें और उनका अशीरवाद में और सभी को गुरुपूर्णमा की बहुत-बहुत बदाई और सब्सक्रामना हैं और सब लोग जोए ऐसे उसमें अच्छा दार्मेक अनुफ्टान करें दार्मेक कारियों में दिनबर बिताएं ऐसी सभी को बहुत-बहुत बदाई